शिवनाथ मुक्तिधाम के कायाकल्प को लेकर दुर्ग कलेक्टर ने मुक्तिधाम पहुँच कार्य का निरीक्षण किया, साथ ही जल्द निर्माण कार्य शुरू करने अधिकारियों को दिए निर्देश।
दुर्ग शहर की प्राचीन शिवनाथ नदी के तट पर स्थित मुक्तिधाम का अब जल्द ही नए स्वरूप में दिखाई देगा, जिसके लिए दुर्ग शहर विधायक अरुण वोरा व निगम महापौर धीरज बाकलीवाल ने 35 लाख के विकास कार्यों का भूमि पूजन किया। इस अवसर पर शहर विधायक अरुण वोरा व निगम महापौर धीरज बाकलीवाल ने कहा कि 15 लाख से शवदाह का निर्माण कराया जाएगा, जिसके तहत छह स्टैंड तैयार किए जाएँगे। इसके साथ ही रंग रोगन एवं चेकर्स टाइल्स लगाया जाएगा। उन्होंने ये भी कहा कि मुक्तिधाम के ऊपर नए शेड भी लगाए जाएँगे ताकि हिंदू रीति रिवाज के अनुसार तीन दिनों में अस्थि उठाने वालों को किसी भी तरह की दिक्कतों का सामना न करना पड़े। इसी कड़ी में शनिवार को दुर्ग कलेक्टर डॉक्टर सर्वेश्वर नरेंद्र भूरे द्वारा शिवनाथ नदी स्थित मुक्तिधाम पहुँच कार्यों का निरीक्षण किया गया। इस अवसर पर निगम आयुक्त हरीश मंडावी, एसडीएम विनय पोयाम के अलावा निगम व पीडब्ल्यूडी के अफसरों के साथ शिवनाथ नदी मुक्तिधाम व शिवनाथ तट पर होने वाले कार्यों का निरीक्षण कर कार्यों को जल्द करवाने के निर्देश दिए। ग्रैंड एशियन न्यूज़ के लिए दुर्ग से Naseem Faruki की रिपोर्ट।